आज मैं आपको एक कहानी सुनाने आई हूँ मेरी कहानी का शीर्षक है शेर और चूहा एक चंगल में एक शेर रहता था एक दिन वहें गेरी नीन में सो रहा था कि तबी एक चूहा वहां आकर उससे उचल कोद बचाने लगा इससे शेर की नीन खुल गई उसे गुसा आ गया उसने चूहे को पकड़ दिया शेर गुसे में बोला तेरी इतनी हिम्मत कि तू मेरे नीन खराब करे आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा चूहा हाथ जोड़ कर बोला महराज मुझे माफ कर दीजे आज मुझे छोड़ दीजे एक दिन मैं आपके किसी काम आऊंगा ये सुनकर शेर को हसी आ गई कि एक चोटा सा चूहा मेरे किस काम आएगा उसने चूहे को छोड़ दिया एक दिन वही शेर एक शिकारी के जाल में फस कया तभी वही चूहा उदर से गुजरा उसने शेर को जाल में फसे देखा तो तुरंक जाल को काट दिया शेर जाल से छोट गया उसने चूए को धन्यवाद दिया तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि छोटे से छोटा वैक्ती भी समय पढ़ने पर काम आ सकता है कैसी लगी कहानी आपको तैंक यू